Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे Himachal Pradesh public service commission की तरफ से एक नया notification है जिसमें टोटल ट्वेंटी वैकेंसीज रिलीज की गई है नायब तहसीलदार की। इसके जो अप्लाई करने का मोड है ऑनलाइन है और इसकी जो लास्ट डेट है सत्ताईस जनवरी दो हज़ार बाईस है।
तो हम बात करेंगे जो वैकेंसीज निकली ये Himachal Pradesh public service commission की वैकेंसीज है और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 27 जनवरी 2022 है, फ़ीस जमा करने की भी और इसकी जो है एप्लीकेशन की भी जो लास्ट डेट है। एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है इसका इकसठ slash twelve hyphen two zero two one रहेगा। Then यहाँ पे इन्होंने दे रखे हैं कि कौन कौन सी कैटेगरी में मतलब इसके जो अप्लाई करने का आपका मोड है वो online registration, online requirement application के थ्रू करना है। और जो इसमें कैंडिडेट है और टोटल जो है वो ट्वेंटी यहाँ पे पोस्ट रहेगी। इसकी अनरिजर्व कैटेगरी में है जो बारह है, एससी में है जो हिमाचल के तीन है, एसटी ऑफ हिमाचल के तीन है, ओबीसी ऑफ हिमाचल के एक है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में एक है। और जो वैकेंसी है लिखा है कि नायब तहसीलदार की क्लास सेकंड गैजेटेड है, रेगुलर बेसिस पे रहेगी और जिसमें आपका पे स्केल रहेगा दस हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ तक रहेगा, प्लस जो इन्होंने आपके जो अड़तालीस पे आपका जी पे रहेगा। Then यहाँ पे लिखा है कि आपको जो है अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे इन्होंने इसकी Official website दे रखी है, आप यहाँ से जाके जो है इसका notification डाउनलोड कर सकते हैं। Then यहाँ पे इन्होंने कुछ इसके इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि कैंडिडेट को अप्लाई करने से पहले एक बार जो भी इसमें इंस्ट्रक्शंस हैं उन्हें अच्छे से रीड कर लेना कि वो इसके लिए एलिजिबल है नहीं है। Then लिखे कि जो भी इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा या कुछ भी ऐसा है तो वो आपकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट है तब तक काउंट किया जाएगा। कि कैंडिडेट की जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो उसने एप्लीकेशन की लास्ट डेट तक मतलब होनी चाहिए। अगर कैंडिडेट जो है किसी भी चीज़ के लिए क्लेम कर रहा है लाइक एज के लिए या कैटेगरी के लिए या एक्सपीरियंस के लिए, तो उनके पास जो है उसके रेलिवेंट सर्टिफिकेट होने चाहिए। और इन्होंने लिखा कि आपको जो भी है जैसे कैटेगरी है, एक्सपीरियंस है या एज है या असेंशियल क्वालिफिकेशन है, तो आपको जो है इनकी जो सर्टिफिकेट रहेगी इनकी अपलोड कॉपीज जो है आपको अपलोड करनी है। जैसे मेट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट हो गया, आपका एज है, आपका एज प्रूफ हो गया, then category certificate होगी, जो भी आपने करनी है आप जो भरेंगे वो आपको उसके डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, अदरवाइज लिखे कि आपको जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो सकता है। Then किस किस को रहेगी, यहाँ पे लिखे किस किस को बेनिफिट रहेगा रिजर्वेशन का। इन्होंने फर्स्ट तो लिखे कि जो हिमाचल प्रदेश के रेजिडेंट हैं उन्हीं को ही रहेगा, जो वहाँ के परमानेंट निवासी हैं उनके लिए रहेगा। लाइक एससी है वो भी हिमाचल का होना चाहिए, एसटी है वो भी, या फिर other backward class economic weaker section है या डब्ल्यू एफ एफ है पर्सन विद डिसेबिलिटी है, तो इन सब ये सारे जो है हिमाचल प्रदेश के होने चाहिए। Then लिखे कि अगर आपने जो कैटेगरी एक बार सेलेक्ट कर दी है वो फाइनल होगी, अगर आप चुनो को जो भी इसकी है रिगार्डिंग कोई भी चेंज करना चाह रहे हैं तो वो चेंज नहीं होगा। Then reserve candidate को लिखा है कि जो अदर कैंडिडेट है अदर स्टेट के हैं उनकी बट रिजर्व कैटेगरी है, उन्हें जो है एज अ ट्रीट किया जाएगा जनरल कैटेगरी का, उन्हें कोई भी बेनिफिट नहीं दिया जाएगा। ये नंबर ऑफ पोस्ट है टेंटेटिव बढ़ भी सकती हैं घट भी सकती हैं। पहले अगर कोई मतलब कहीं पे भी वर्किंग है, कोई रेगुलर सर्विस में कोई कैंडिडेट वर्किंग है तो उसे एनओसी जमा करवाना होगा।
अगर आपने एक बार फीस पे कर दी है तो वो रिफंड नहीं की जा सकती, यही सब कुछ है। यहाँ पे जो इन्होंने लिस्ट दे रखी है डॉक्यूमेंट की जो आपने अपलोड करने होंगे। फर्स्ट आपका रहेगा मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट यानी टेंथ का, वो आपका एज का प्रूफ हो जाएगा कि हाँ आपकी उसमें एज होगी। Then next आपका होगा आपकी जो क्वालिफिकेशन मांगी, जैसे बैचलर डिग्री सर्टिफिकेट मांगी है, सभी ईयर्स की लिखा है कि ऑल ईयर्स की मार्कशीट होनी चाहिए। Then यहाँ पे लिखा है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन की। नेक्स्ट आपका है कैटेगरी सर्टिफिकेट, आप कौन सी कैटेगरी भरे, लाइक अगर आपने एससी भरी है तो उसका सर्टिफिकेट होगा, या एसटी या OBC, EW X ex serviceman या ward of ex serviceman, W F F person with disability, तो इन सब का जो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। नेक्स्ट आ जाएगा bonafide Himachali certificate in case of reserve category. अगर आप, क्योंकि इन्होंने कहा है कि रिजर्व कैटेगरी का बेनिफिट उन्हीं को ही मिलेगा जो हिमाचल प्रदेश के हैं, तो उन्हें अपना जो है बोनाफाइड हिमाचल प्रदेश का सर्टिफिकेट भी जमा करवाना होगा। Then लिखे कि अगर कोई बीपीएल सर्टिफिकेट, अगर कोई ऐसे भी हाँ इकोनॉमिक वीकर सेक्शन में जमा अपना जो है कैटेगरी भर रहा है, तो उन्हें लिखा है कि अंडर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी उन्हें जो है अपना इनकम एंड असेट सर्टिफिकेट या फिर एक वैलिड बीपीएल सर्टिफिकेट जमा कराने का जो बीडीओ के द्वारा हो, विद नॉन जो भी उनका रहेगा करंट ईयर का होना चाहिए। यहाँ पे उन्होंने वही इसकी डिटेलिंग दे रखी है, पोस्ट की डिटेल दे रखी है कि कौन सी रेवेन्यू है, डिपार्टमेंट है आपका। यहाँ पे नायब तहसीलदार रहेगा, टोटल ट्वेंटी वैकेंसी है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज दे रखी है कौन कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज है। पे स्केल दे रखे है, इसका क्या रहेगा, दस हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ तक रहेगा और जो ग्रेड पे आपका अड़तालीस सौ रुपये होगा। यहाँ पे इन्होंने असेंशियल क्वालिफिकेशन दे रखी है, इन्होंने जस्ट ये दे रखे है ग्रेजुएट होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, ऐसा कोई नहीं दे रखा इस स्ट्रीम में होनी चाहिए उस स्ट्रीम में होनी चाहिए, जस्ट आपने ग्रेजुएशन की होनी चाहिए। डिजायरेबल में इन्होंने कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं मांगी है, नो लिखा हुआ है यहाँ पे। एज के बारे में बात करेंगे तो उन्होंने लिखा है कि जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहा है उनकी जो एज है 21 से 45 साल के बीच में होनी चाहिए और जो उनकी एज वगैरह काउंट की जाएगी वो 1 जनवरी 2021 तक काउंट की जाएगी। एज रिलैक्सेशन दे रखे है कि फाइव ईयर की रिलैक्सेशन रहेगी। जो एससी या एसटी वाले हैं या ओबीसी वाले हिमाचल प्रदेश के हैं जो उन्हें अप टू तक की रहेगी, जो भी उनकी एज पर गवर्नमेंट होते हैं वही रहेगी। यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन लिखी हुई है कि वही दिया हुआ है कि जो उनकी date of determinant the eligibility of all candidate क्या रहेगा, उनकी एप्लीकेशन की लास्ट डेट तक होगी। अगर कोई कैंडिडेट है रिजर्व कैटेगरी का बेनिफिट पाना चाहते हैं तो उन्हें अपना सर्टिफिकेट जमा करवाना होगा। यही सब कुछ है कि हाँ आपने एक बार कैटेगरी वगैरह भर दी है तो आपको जो है कमीशन की तरफ से जो इन्हें कैंडिडेट लगेंगे उन्हें जो है पर्सनैलिटी टेस्ट होगा and selection will be final होगी उनकी पर्सनैलिटी टेस्ट के ऊपर। यहाँ पे कि आपको कैसे अप्लाई करना है, इन लिखा है कि आपको जो अप्लाई करना है ओ आर यानी ऑनलाइन रिक्वायरमेंट एप्लीकेशन के वहाँ पे आपका आ जाएगा, वहाँ से आपको अप्लाई करना है। फर्स्ट लिखा है कि यहाँ पे आपकी Official website है, यहाँ पे जाके आपने online apply करना है। अगर आप किसी अदर मोड से करते हैं तो ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा, सीधा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। Then लिखे कैंडिडेट को अपनी जो भी उसमें डिटेल्स बनी है like mobile number and email ID, वो अपना मतलब सही भरना है, जो वैलिड है वही भरना है। कैंडिडेट को desirable candidate may visit the official website, अगर कोई भी उन्हें न्यू वर्क चाहिए तो वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। अब लिखे कैंडिडेट को यहाँ पे जो इसकी Official website दी है यहाँ पे जाएंगे, then आगे आएगा यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का उनके होम पेज पे, तो वहाँ पे उन्होंने क्लिक करना है। Candidate will register and create, उन्होंने फर्स्ट जो है रजिस्टर करना होगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगी। After log in into and her account in O आप जैसे आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी एंड पार्ट वो आ जाएगा, पासवर्ड आ जाएगा, आपको उसमें लॉगिन करना है। Then वहाँ पे आपको जो है एडवर्टीजमेंट की डिटेल शो हो जाएगी उसके डैशबोर्ड पे। Then लिखे कैंडिडेट को प्रॉपर पोर्टल के थ्रू करना है। कैंडिडेट ने अगर एक बार जो है अपने जो भी उनके डॉक्यूमेंट है सबमिट कर देने हैं, हाँ वहाँ पे आ जाएगा। कैंडिडेट ने लिखा है कि एक बार आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद वहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा। Then नीचे एक अंडरटेकिंग लिखा होगा, ये वाला it is certified कि मैंने अपने जो भी अपने अपलोडेड डॉक्यूमेंट हैं वो चेक कर लिया, उनको प्रीव्यू कर लिया कि हाँ वो अच्छे से लिजिबल है, रीडेबल है, उन्हें पढ़ा जा सकता है एंड ट्रू है, सही है। अगर उन्हें लगता है कि कोई भी ऑब्जेक्शन है तो मतलब कैंडिडेचर किया जा सकता है, आपने वही न होगा। Then लिखा है कि ऑनलाइन रिक्वायरमेंट वंस अगर आपने एक बार उसे सबमिट कर दिया है तो आप उसे दोबारा चेंज नहीं कर सकते। Then लिखे कोई भी इसके रिगार्डिंग आपको रिस्पॉन्डेंस इसका भी आपके जो है कैंडिडेचर के रिगार्डिंग किसी को नहीं इन्फॉर्म किया जाएगा। Then यहाँ पे इसके एग्जामिनेशन सेंटर दिए हुए हैं, क्या रहेंगे, लिखे कि आपका जो एग्जामिनेशन होगा ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए वो यहाँ हो सकता है शिमला, मंडी, सुंदरनगर, कांगड़ा, धर्मशाला, पालमपुर, सोलन, ऊना, नाहन, बिलासपुर, कुल्लू, चंबा, हमीरपुर एंड किन्नौर। एंड यहाँ पे लिखा है कि केलोंग, लाहौल एंड स्पीति। अगला लिखा है कि if number of candidate अगर एक साथ मतलब सौ से ज़्यादा है, डिपेंडिंग जो भी उनकी मतलब उस पर रहेगी, डिपेंड कि उनकी कितनी संख्या है, जो भी इनका फाइनल होगा अलॉटमेंट होगी एग्जाम सेंटर की। लिखा है कि यहाँ पे कमीशन एंड वेदर कंडीशन के अकॉर्डिंग रहेगी। यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस दे रखी है, क्या क्या रहेगी। फर्स्ट इन्होंने दे रखी है कैटेगरी वाइज दे रखी है, जो जनरल कैटेगरी के हैं उनके लिए दे रखी है कि क्या क्या रहेगी। यहाँ पे लिखे कि उनकी जो है फोर हंड्रेड है और यहाँ पे कैटेगरीज दे रखी है, आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। Then यहाँ पे जो कैंडिडेट अलग किया उन्हें तो इन्होंने पहले ही बताया था कि जो कैंडिडेट अदर स्टेट के, चाहे वो एस सी हो चाहे एस टी हो, उन्हें जनरल कैटेगरी में ही चूज़ किया जाएगा, उनकी भी फोर हंड्रेड है। यहाँ पे इन्होंने रिजर्व कैटेगरी दे रखी है like S C of H P या फिर S T of H P, O B C of H T, E W S यहाँ पे दे रखे हैं, उनको जो है हंड्रेड रुपीज़ पे करनी है। और यहाँ पे इन्होंने जस्ट एक को रिलैक्सेशन दे रखी है। फोर्थ में आप देखेंगे ex serviceman of H P Himachal Pradesh के ex serviceman who are relieve for defence service after completed normal tender यहाँ पे दे रखी है। इसके अलावा जो है हिमाचल प्रदेश के जो ब्लाइंड एंड यहाँ पे कुछ इन्होंने कंडीशन दे रखी है और जो फीमेल कैंडिडेट है इन्हें कोई भी फीस पे नहीं करनी है। Then यहाँ पे उन्होंने दे रखे है कि फीमेल कैंडिडेट को कोई भी फीस पे नहीं करनी है। और लिखे कैंडिडेट को अगर कोई भी कैटेगरी भर रहे हैं, जैसे कि हाँ इन्होंने दे रखे हैं रिलैक्सेशन दे रखी है, उन्हें अपने सर्टिफिकेट वगैरह जो भी अगर वो क्लेम कर रहे हैं कि हाँ हम इस सर्टिफिकेट में है बिलोंग्स टू रिजर्व कैटेगरी, उन्होंने लिखे कि अपना सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। यहाँ पे इन्होंने एग्जामिनेशन सेंटर दे रखे हैं, स्टेशन दे रखे हैं, जिनके बारे में हमने पहले बात की थी। पेमेंट ऑफ मोड दे रखे, कैसे लिखे कि आपको जो फीस वगैरह पे करनी है डेबिट कार्ड ऑनलाइन मोड से करनी है, क्रेडिट कार्ड से, इंटरनेट बैंकिंग से थ्रू, ई पेमेंट गेटवे के थ्रू करनी है। जैसे आप इसके ऑनलाइन पोर्टल पे जाएंगे वहाँ पे इसका जो है ई पेमेंट गेटवे का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पे अपनी अपनी डिटेल्स वगैरह भर देनी है जो भी रहेगा। उसमें आपको ये लिखे कि अगर आपने एक बार फीस पे कर दिया तो वो ना रिफंड की जा सकती है, ना ही उसे किसी अदर एग्जामिनेशन में मतलब कन्वर्ट किया जा सकता है कि हाँ आप उसमें यूज़ हो जाए। Then candidate ने लिखनी है कि हाँ fees can be made through the modes prescribe, जो इन्होंने मोड दिए हैं इसी से ही पे करनी है, credit card, debit card and internet banking से।
Then यहाँ पे दे रखी है कि कोई भी आपको यहाँ पे इशू है, गाइडेंस या इन्फॉर्मेशन या क्लैरिफिकेशन चाहिए ऑनलाइन रिक्वायरमेंट एप्लीकेशन के, तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं रिसेप्शन काउंटर पे। यहाँ पे टोल फ्री नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे फ़ोन नंबर दिया हुआ है। लिखे कि आपको यहाँ पे वर्क करना है वर्किंग डे में दस से पाँच बजे के बीच में, कैन बी मेल। इसके अलावा जो आप यहाँ पे मेल भी कर सकते हैं, यहाँ इन्होंने ईमेल आईडी दी हुई है। नो कैंडिडेट आप जाए डायरेक्ट स्टाफ से जाके नहीं मिल सकते, यहाँ पे इन्होंने दे रखी है। Then यहाँ पे रिजेक्शन दे रखी है अभी क्या क्या रीज़न हो सकते हैं रिजेक्शन के। अगर आपने अपनी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं भरी है या आपने अपने स्कैन फोटोग्राफ अपलोड नहीं किया, सिग्नेचर नहीं किया, जो उनका प्रिस्क्राइब साइज़ था या जो भी था उसमें नहीं किया। Then अगर लिखे कि आपने उसे कोई भी ऐसे मतलब उसमें डिटेल्स वगैरह घर पर या कोई कॉलम खुला छोड़ दिया या फिर कोई रिप्रेजेंटेशन आपने कोई ऐसा भरा है, कैटेगरी भरी है उसका डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किया है या फिर जो भी इसके डॉक्यूमेंट है वो अपलोड नहीं किए हैं, मतलब बहुत से रीज़न हो सकते हैं। Then लिखा है कि original certificate will have to, जब भी आप ओरिजिनल सर्टिफिकेट इन्होंने आपने तब लेके जाने हैं जब आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होगा। Then यहाँ पे लिखा है कि e admit card and e let call letter क्या होगा। लिखा है कि नो एडमिट का आपको कोई भी आपको जो ये admit card and call letter है पोस्ट के द्वारा नहीं दिए जाएंगे, आपको जो डाउनलोड करने विद इंस्ट्रक्शंस तो भी इसके अपलोड वेबसाइट पे आ जाएंगे, वहाँ से आपको जो इसके इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे वहाँ पे अपलोड मतलब आपने जाके चेक कर लेना, वहाँ से डाउनलोड करने हैं। आपको बाय पोस्ट नहीं दिए जाएंगे, इसके Official website पे आएंगे। लिखे कैंडिडेट को अपनी जो भी यूज़र आईडी या पासवर्ड होगा जब वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन करेगा वहाँ से उसे आएगा, वो उसे अच्छे से रीड कर लेना, क्योंकि उन्हें जो भी सारी है वहाँ से वो इसमें लॉगिन करेंगे, वहीं से उनका जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। लिखे कि जो अपना वो प्रोविजनली एडमिट कार्ड कैंडिडेट को लिखे कि अपनी जो है एक पासपोर्ट साइज फोटो जो उन्होंने अपलोड की होगी वो ड्यूली अटेस्टेड होनी चाहिए, अटेस्टेड सेल्फ अटेस्टेड हो या फिर लिखे कि अटेस्टेड बाय गेस्टेड अफसर, और जो भी इसमें स्पेस प्रोवाइडेड होगा डाउनलोड ई एडमिट कार्ड में वहाँ पे उसे मतलब उसमें अपनी जो है फोटो पेस्ट करनी है। अगर वो फेल हो जाते हैं तो उन्हें मतलब लिखा है कि अगर उन्हें वहाँ पे नहीं करते हैं तो उन्हें एग्जामिनेशन में सेंटर बैठने नहीं दिया जाएगा। Then यहाँ पे इन्होंने सिलेक्शन प्रोसेस दे रखे कि क्या इसमें होंगे, लिखे कि टोटल आपकी थ्री स्टेजेस होगी। फर्स्ट में आपका स्क्रीन एंड प्रीलिमिनरी एग्जाम होगा, then second में आपका मेन एग्जाम होगा, then third में आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होगा। यहाँ पे देखिए क्या रहेगा, लिखे कि फर्स्ट आपका जो है जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, टोटल टू आवर्स की ड्यूरेशन रहेगी। वन पे इसमें जो आपके वन पेपर जनरल नॉलेज के क्वेश्चन हो जाएंगे, वन ट्वेंटी क्वेश्चन हो जाएंगे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, और ये जस्ट होगा कि शॉर्ट लिस्टेड करने के लिए होंगे कैंडिडेट को जो इसके मेन एग्जामिनेशन में जाएंगे, जैसे जो इसके सेकंड उसमें जाएंगे स्टेज में जाएंगे। Then लिखेंगे जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, और जो आपने मार्क्स सिक्योर किए होंगे वो जस्ट आपको मतलब ये है आपके सेकंड एग्जाम में जाने के लिए होंगे, इसकी कोई मेरिट लिस्ट नहीं तैयार की जाएगी। Then लिखा है कि इसमें जो भी आप कैंडिडेट को बुलाया जाएगा रिटन एग्जाम के लिए नंबर ऑफ कैंडिडेट वो आपकी जो टोटल इसमें ट्वेंटी टाइम्स गुना होगा, जैसे इन्होंने बताइए जितनी पोस्ट लिखी है उसका ट्वेंटी टाइम्स गुना होगा, और ये जस्ट आपको मतलब एक क्लियर करना ये होगा।
देन यहाँ पे टाई दे रखी है कि किन के बीच में टाई होता है तो किसे प्रेफरेंस दी जाएगी। देन यहाँ पे लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट दे रखे हैं कौन कौन से आपको अपलोड करने हैं। फर्स्ट ईयर रहेगा मैट्रिकुलेशन का, बैचलर डिग्री आपका, category certificate bonafide Himachali. Then अगर आपने कोई candidate under E W S category अगर भरी है तो उन्हें अपना इनकम एंड असेट सर्टिफिकेट जमा करवाना होगा। देन यहाँ पे नेक्स्ट इन्होंने दे रखे हैं कि कैंडिडेट हुए डिक्लेयर क्वालिफाइड, अब उनका जो फर्स्ट स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उन्हें जो अपने डॉक्यूमेंट रहेंगे एलिजिबिलिटी मेन रिटन एग्जामिनेशन के लिए उन प्रिस्क्राइब परफॉर्म पे देके आने होंगे, जो उनकी Official website पे ही आ जाएंगे कि हाँ उनका रिजल्ट क्या होगा इसका। यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि आपका जो competitive, uh, objective type screening test होगा for the post of naib tehsildar के लिए दे रखे हैं कि क्या क्या आपका सिलेबस रहेगा। वन ट्वेंटी मार्क्स है, उन्होंने लिखा है कि फोर्टी, यहाँ fifty, eighty, one twenty marks का आपका जो है क्वेश्चन रहेंगे। यहाँ पे लिखा है वन ट्वेंटी मार्क्स के रहेंगे, जनरल नॉलेज से रिलेटेड रहेंगे। टू आवर्स की आपको टाइमिंग दी जाएगी, हिंदी एंड इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। यहाँ पे उन्होंने इसका सिलेबस दिया हुआ है कि क्या क्या होगा। यहाँ पे उन्होंने तीन दिए हुए हैं। आपने यहाँ पे देख के इसके लाइन लिखे कि इसमें जो नेगेटिव मार्किंग होगी, अगर आप मतलब कोई भी ऐसा क्वेश्चन है गलत करते हैं तो उसके जो वन फोर्थ मार्क्स कट जाएगा। अगर आपने कोई आंसर ऐसा जो है ब्लैंक छोड़ा है, कोई क्वेश्चन जो है तो आपने कोई आंसर नहीं दिया, जस्ट ब्लैंक छोड़ा हुआ है, तो उसका आपको कोई भी पेनल्टी नहीं होगी। अगर आपने कोई क्वेश्चन का आंसर दिया बट वो गलत है तो उसकी पेनल्टी आपको होगी। देन यहाँ पे उन्होंने दिया कि there will be, यहाँ पे लिखा है कि टोटल आपके जो है अगर आप उसका करेंगे फोर सब्जेक्टिव टाइप होंगे। यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है कि there will be subject of main exam के लिए फॉर डायरेक्ट तो post of naib tehsildar the question paper आपका जो है ये भी इन्होंने लिखा है कि मेन एग्जामिनेशन जो होगा वो भी दो लैंग्वेज में होगा, हिंदी एंड इंग्लिश में। दिए कि आपको जो ज-, जनरल जी के एंड करंट अफेयर के हंड्रेड मार्क्स के होंगे। इसमें आपको जो क्वालिफाइंग लिखा है कि थर्टी थ्री परसेंट आपको जो है क-, मतलब पासिंग मार्क्स चाहिए चाहिए। लिखे कि अगर आप ऊपर जो बताएं इनमें से किसी में भी एक, जैसे टोटल फोर बताए हुए हैं, किसी एक में भी फे-, मतलब नहीं पास कर पाते हैं तो आपको लिखा है कि कहीं पे भी आप लगता है कि हाँ आप लैक कर गए हैं तो आपको जो है वेल क्वालिफाई नहीं किया जाएगा, आपको जो है सभी में क्वालिफाई करना होगा। देन लिखे कि जो भी इनको क्वालिफाई करेगा जो चारों में है उन्हें जो है viva voce test and personal test के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पे इन्होंने इसका सिलेबस दे रखा है। मेन एग्जामिनेशन के लिए क्या रहेगा, general knowledge and current affair, जैसे यहाँ पे इन्होंने बताया था फर्स्ट है इससे रिलेटेड ये होगा। देन यहाँ पे जनरल इंग्लिश का इससे रिलेटेड ये है। देन यहाँ पे थर्ड जो है इंग्लिश एसे एंड हिंदी का है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इंग्लिश एसे फिफ्टी मार्क्स के होंगे, देन हिंदी का फिफ्टी मार्क्स का होगा। तो आपने यहाँ से देख लेना है भी कैसे कैसे रहेंगे। इसमें जो है यहाँ पे दे रखा है कि general knowledge and hundred marks का होगा, तो आप यहाँ से जाके चेक करेंगे। यहाँ पे भी उन्होंने लिखा है कि क्लेम अगर कोई भी कैटेगरी का करता है तो उन्हें अपना सर्टिफिकेट वगैरह डिपॉजिट करवाना होगा। यहाँ पे उन्होंने कैटेगरी वाइज दे रखी है कि कौन सा ex service man of W F F या फिर E W S of category. Other condition दे रखी है कैंडिडेट को जो भी अपना, अ, मोबाइल नंबर अपलोड करना है, करेक्ट करना है और ईमेल आईडी जो भी उन्होंने प्रोवाइड की होगी वहाँ पे अपनी सही करनी है। देन लिखे कि जो भी S C S T and O B C certificate candidate हैं उनके पेरेंटल, पेरेंटल बेसिस पे होगा। देन लिखा है डिसेबिलिटी के लिए दिया हुआ है कि हाँ भाई कौन कौन सा रहेगा, उनका कितने परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए तभी वो इसके लिए होंगे। देन एप्लीकेंट को जो है अपना लेटेस्ट फोटोग्राफ अपलोड करनी है, जो भी उसमें स्पेस प्रोवाइड होगा उसी में ही करनी है। Then लिखा है कि अगर उनका कोई भी फोटोग्राफ उन्हें अपलोड किया है और उनके जो पार्ट कुछ डिफरेंट पाया जाता है, वेरीफाई पाई जाती है उनके आइडेंटिटी कार्ड पे, तो उनका जो कैंडिडेचर है सीधा कैंसिल कर दिया जाएगा।
कैंडिडेट लिखे कैंडिडेट को एग्जामिनेशन में अप्लाई करने से पहले देख लेना है कंडीशन जो भी है इसकी अच्छे से रीड कर लेनी है, जो भी इनकी रहेंगी। देन यहाँ पे लिखे कि किसके मतलब कौन कौन नहीं होगा। यहाँ पे लिखे candidate who has been declare by the guilty पाया गया तो क्या होगा, मीन्स नेम इलीगल ग्रेटिफिकेशन, या फिर उन्हें कोई प्रेशर है, ब्लैकमेलिंग है या कुछ ऐसा है, या उन्होंने अपनी कोई डॉक्यूमेंट गलत अपलोड की है, या फिर कोई स्टेटमेंट ऐसी है जो उनकी करेक्ट है, या कुछ उन्होंने मेटल कुछ ऐसा है, unfair means by during examination, कुछ उन्होंने एग्जामिनेशन में कुछ ऐसा मिसबिहेव वगैरह किया, तो यहाँ पे रीज़न है भी हाँ कुछ भी ऐसा हो सकता है। देन यहाँ पे यही दिया हुआ है कि रिटन एग्जामिनेशन भी फाइनल होगा, कोई इसके पर्सनल इंक्वायरी नहीं की जाएगी कि हाँ भाई किस बेसिस पे है आपका जो है। ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको जब भी लेके आने होंगे, लिखे कि पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए समय लेके आने होंगे। अगर आपको जो भी आपने उसमें डॉक्यूमेंट अपलोड किए होंगे वही लेके आने होंगे। अगर कहीं पे आप कोई भी एक आध डॉक्यूमेंट नहीं ले जाए, आपका सीधा के सीधा आपको जो है वहाँ पे मतलब कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। Eligibility candidate will be determine the day of personality on the base original document के बेसिस पे ही होगा। Rejection if any at stages. Then allot centres दे रखे हैं, ये रहेंगे, यही है सेम चीज़ें वही दे रखी है इन्होंने कि हाँ क्या क्या रहेगा क्या क्या नहीं रहेगा। नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो डिक्रीज भी हो सकती हैं, इंक्रीज भी हो सकती हैं। Then contractor employ do not need, उन्होंने लिखे कहीं पे कोई कॉन्ट्रैक्ट में है या कोई कैजुअल कहीं पे एक डेली रेटेड पे है या वर्क चार्ज एम्प्लॉय है, उससे अपना एनओसी सर्टिफिकेट जमा करवाने की जरूरत नहीं है। अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, रेगुलर सर्विस है, तो उससे अपना एनओसी सर्टिफिकेट जमा करवाना है। देन यहाँ पे इन्होंने एक चेकलिस्ट दे रखी है कि क्या क्या रहेगा, लिखे कि आपने कोई कॉलम जो है गलत तो नहीं भरा है या कोई खाली तो नहीं छोड़ा, ये चेक कर लेना है, ताकि आपका जो भी कभी भी आपको पर्सनल टेस्ट करे तो उसमें जो भी उनके रहेंगे फिर वो उन्होंने देख लेना है कि कहीं पे उन्होंने बाई मिस्टेक तो नहीं है। देन लिखे कि आपको एक बार सर्टिफाई कर लेना है कि जो भी आपने डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड किए हैं सही है ना और सेटिस्फाइड है ना और रीडेबल है या नहीं है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट है ट्रू है। देन यहाँ पे दे रखे कौन कौन से आपने सर्टिफिकेट आपको to be uploaded in spot of claims, कौन कौन से सर्टिफिकेट है वही रहेगा, मैट्रिकुलेशन का रहेगा आपका, डिग्री का रहेगा, कैटेगरी रहेगा, हिमाचल प्रदेश का रहेगा एंड ये रहेंगे। तो यही टोटल कुछ है आपका। देन यहाँ पे इन्होंने एब्रीवेशन दे रखी है, तो इसमें ऑल ओवर यही है कि हाँ आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, डॉक्यूमेंट क्या अपलोड करने हैं।
यदि आपको इस वीडियो से रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी Official website पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।